सब्सक्राइब करें Fully4world YouTube चैनल को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम न्यू आने वाली वीडियो आपको मिल सके।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully4world यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है आज़म और आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप एसी को हीट मोड पर किस टेम्परेचर पर रखकर ऑन करें, क्योंकि मुझे काफ़ी सारे ऐसे मैसेज मिले हैं जिसको देखकर मुझे ये वीडियो बनाना पड़ी कि एसी को प्रॉपर हीट मोड पर जो है कैसे सेटिंग करनी है और कैसे आपका एसी जो है बेहतरीन चलेगा, जो कि कंपनी रिकमेंडेड सेटिंग है, टेम्परेचर है, वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताऊंगा। जिन दोस्तों को पता है, जो टेक्नीशियन दोस्त हैं उनको तो पता ही होगा, जिन दोस्तों को पता है इसकी मुकम्मल सेटिंग का तो वो वीडियो को स्किप कर सकते हैं, और जिनको नहीं पता वो इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें, उनको मुकम्मल जो है हीट मोड पर कैसे ऑन किया जाता है उसकी सेटिंग, इसके बारे में उनको मुकम्मल पता चल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, यहाँ पर सबसे पहले तो आपका एसी ऑफ ही रहेगा, ब्रेकर से या जैसे भी ऑफ है। आपने रिमोट की सेटिंग को सबसे पहले सीखना है, बहुत ही आसान है। वैसे तो कूल ये वगैरह लिखा ही हुआ होता है, हीट, कूल, ड्राई, लेकिन कुछ रिमोट्स होते हैं जिसके ऊपर सिंबल के साथ आपको देखना पड़ता है। तो ये जो अब आपको सिंबल स्क्रीन पर शो हो रहा है, जो भी मैंने मोड से, इसका मोड एक बटन है, इसी को ऑन करेंगे, फिर इसका मोड बटन प्रेस करते जाएंगे तो इसके मोड चेंज होते जाएंगे, ठीक है। मोड्स हैं इसमें तकरीबन तीन चार चार पाँच समथिंग होते हैं, जिसमें cool, dry, heat, sleep mode, ये चीज़ें होती हैं। तो ये ये है कूल मोड, ठीक है। ये सिंबल आप ज़हन में रख लें, ये है कूल मोड, और ये ड्राई, फिर ये ऑटो, फिर ये है हीट मोड, ठीक है। इस मोड पर आपने रखना है इसी को। मोड वाला बटन आप प्रेस करते जाएंगे तो मोड चेंज होते जाएंगे। जहाँ पर ये मोड आ गया, सूरज की तरह बना हुआ है, ठीक है, ये मोड आपने रखना है। उसके बाद फ़ैन स्पीड, ऊपर आप देखें फ़ैन स्पीड मैंने फुल कर दी है, वो आपकी मर्ज़ी, आप उसको हाई लो मीडियम जो भी फ़ैन स्पीड रखना चाहें रख सकते हैं। ये दो चीज़ें हैं, फ़ैन स्पीड आप अपनी मर्ज़ी से रख लें और मोड जो है वो आपने कूल मोड पर सेट कर लेना है, ठीक है। अब बारी आ जाती है टेम्परेचर की। टेम्परेचर का ही मेन इशू है। कुछ लोग कहते हैं कि टेम्परे हम इसी तरह सेटिंग करके सेम हीट मोड और फ़ैन स्पीड भी हमने हाई रखी है, ऑन करते हैं, हमारा एसी ऑन ही नहीं होता हीटिंग पर। एक्चुअली वो कर क्या रहे होते हैं, वो अठारह, बीस, बाईस, चौबीस यहाँ पर रख के इसको ऑन कर रहे होते हैं। आपने इसको टेम्परेचर को रखना है तीस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, सताईस यहाँ तक, जो कंपनी रिकमेंडेड सेटिंग है और जो मैं ख़ुद लाइक करता हूँ जिस टेम्परेचर को, वो अट्ठाईस है, ठीक है। Twenty eight temperature, twenty nine temperature आप यहाँ पर रखकर एसी ऑन करेंगे तो मैक्सिमम पाँच से दस मिनट राउंड लेगा, आपका एसी जो है ऑन हो जाएगा, ठीक है। अब ये सेटिंग करके हीट मोड आपने सेट कर ली, फ़ैन स्पीड हाई है, उनतीस तीस टेम्परेचर आपने सेट करके एसी को ऑन कर लेना है, ठीक है। एसी को पावर से ऑन किया, फिर एक बार यहाँ से एसी को इसी सेटिंग में ही रहते हुए रिमोट से ही आपने ऑफ़ कर देना है। जैसे ही एसी ऑन हुआ उसको ऑफ़ करना है और फिर ऑन कर देना है। अब पाँच से दस मिनट मैक्सिमम लेगा। घबराना नहीं है आपने यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी लोग जो है वो परेशान हो जाते हैं कि एसी ऑन ही नहीं हो रहा, पाँच दस मिनट पंद्रह मिनट भी ले लेता है, तो मैक्सिमम पाँच से दस मिनट बाद एसी ऑन हो ही जाता है। तो एसी ऑन हो जाता है, तो पाँच दस मिनट वेट हो आपने करना है तो आपका एसी ऑन हो जाएगा। सिर्फ टेम्परेचर आपने नीचे पच्चीस से नीचे नहीं रखना, क्योंकि आप जितना नीचे लेकर आते जाएंगे एसी आपका ऑन ही नहीं होगा। आप फॉर एग्जांपल ट्वेंटी या फिर twenty one, twenty two, twenty three रखेंगे तो आपका एसी थोड़ी देर चलेगा, फौरी ट्रिप हो जाएगा, थोड़ी देर चलेगा, फौरी ट्रिप हो जाएगा। ये काफ़ी सारे मैसेज आते हैं, इसलिए मुझे ये वीडियो बनाना पड़ी। तो आप सबकी रिक्वेस्ट पर ही ये वीडियो बन रही है। तो इसमें जो है आपने टेम्परेचर मैक्सिमम ट्वेंटी सेवन, अगर आपको हीट मज़ीद और चाहिए ट्वेंटी एट, और अगर ट्वेंटी एट डिग्री टेम्परेचर भी आपको कम लग रहा है, वैसे बहुत और एफिशिएंट टेम्परेचर है और इसमें आपका जो इलेक्ट्रिसिटी भी है वो कम ही कंजप्शन होगी। और अगर, अगर फुल आप चाहते हैं हीट, जैसे कूल पर सिक्सटीन और हीट पर थर्टी, ठीक है, इस चीज़ को आप जहन में रख लें। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा कि इसकी बहुत ही सिंपल सी और आसान सी सेटिंग है। और जिस पर सिंबल नहीं बना होगा वहाँ पर जस्ट कूल लिखा होगा, यहाँ पर सिंबल, सिंबल इसका जो है मैंने आपको दिखा दिया स्क्रीन पर, सिंबल सूरज की तरह बना हुआ होता है हीट का, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दें, चैनल पर नहीं है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।